गाइस देख सकते हो यह वही मैदान है जहां पर अलावदुन खिल जी के लड़ाई हुए थी यानि बहुत बड़ा युद्ध यह वही पोईंट है जहां पर जोहर को नुद हुआ था यानि जहां पर रानी पदमनी ने अपने 16,000 दास्यों के साथ यहां पर अपने आपको ज शीशे से देखते थे और यही पर अलावदुन खिल जी ने उनको रानी पत्मावति को देखा था अब यह शीशा जोने टोड़ चुका है कैसे दोस्तों एक और व्लोग में स्वागत है और आज हैं चितोड़ गड़ किले में जो कि एशिया का सबसे बड़ा किला है बताना चाता हूं गाइस इस पर मैं एक फुल भिलोग बना चुका हूँ इस के लिए के अंदर 7 गेट है और यह 791 में बना हुआ है और यह कभी मेवाड़ की राजदानी हुआ करता था बताना चाहता हूँ कि इसके लिए के अंदर 8 पॉइंट है जो आपको अट्रेक्ट करते हैं जो आपको घोमने चाहिए बट मैं ओल लेडी फुल ब्लोग बना चुका हूँ तो आज जो हम जा रहे हैं वो तीन पॉइंट घोमेंगे पहला पॉइंट रानी पदमवाती का वो जोहर कोईंट जहां उन्होंने 16,000 रानी के साथ अपने आपको जोहर कर लिया था दूसरा जो पॉइंट है वो जगह जहां अलाउदिन खिल जी ने रानी पदमवाती को फर्स टाइम देखा था और तीसरा वो पॉइंट जब अलाउदिन खिल जी का युद हुआ था तो छे महीने वो उस मैदान में रहा था वो मैदान में आपको दिखाने वाला हूँ तो गाइस फाइनली वो पॉइंट आ चुका है जहां पर पदमवाती ने जोहर किया था अपने 16 है रानियों के साथ और इस अर पॉइंट की बात करो तो बहाँ पर ओ लेडी चार पॉइंट है वो चार पॉइंट में आपको दिखाने वाला हूँ तो गाइस अगर किले के टिकेट की बात करों तो टिकेट जो है मात्र 35 रुपे का है और कैमरे का कोई भी चार्ज नहीं है कैमरे वगर ला सकते हो तो गाइस जहां हम आ चुके हैं यहां पर चार पॉइंट है तो पहला पॉइंट जो आप देख रहे हैं यह है बिजय स्थम जो कि अब एक तरह से बंध है यहां अंदर जाना अलाव नहीं है पहले कभी एंट्री हुआ करती थी तो गाइस यहां का पहला पॉइंट था उसे के बाद अभी हम तीन पॉइंट और देखने वाले हैं यह जो गेट देख रहे हैं न यह टोटल आपको पजल्स में मिलेग और इसकी आप खुबसूरती अभी भी देख लीजिए ब्राउन कलर का गेट काफी अच्छा लग रहा है और जश्ट सापने आप जो मंदर देखेंगे इस मंदर का नाम है ब्रह्मा विश्नु महेश मंदर इसे समाधी मंदर भी बोला जाता है और यह भी पजल टाइप में मनें हुआ है यानि इग्जैक्ली पहले क्या होता था कि चुना और जो उड़त की डाले उसका यूज हुआता था क्योंकि सिमेंट तो होता नहीं था उससे में तो यह मंदर मैंने देखा है बहुत ही खुबसूरत है दूसरा जो ब्लोग फुल मनाया मैंने उसमें आप तो यह सामने वाले जो पोइंट है यही है जोहर कुंड तो गाइस यह जो आप मैदान देख रहे हैं खाली यही है जोहर कुंड और इग्जैक्ली यहां पर पहले बहुत बड़ा गड़ा हुआ करता था जो पाड़ दे गया है तो गाइस मैं अभी जोहर इस थल पर हूँ यानि यह वो पोइंट है जहां पर आप पूरा देख लिजिए इसी में रानी पदमनी ने 16,000 दास्यों के साथ यहां पर अपने आपको जोहर कर लिया था अपने मान और शमान के लिए और केवल एक बार जोहर नहीं हुआ था ब यानि तीन बार यहां पर बहुत बड़े लिवल पर जोहर हुए थे यह वो पोइंट है जहां मैं इससे मैं ख़ड़ा हूँ गाइस जैसे आपको पता होगा अलाउदन खिल जी और राजा रतन सिंग जी के बीच जब युद हुआ था और उस युद में राजा रतन सिंग इस दुनिया से शहीद हो गए तो उसके बाद जैसे ख़बर यह है महलमा पता चली तो रानी पदमावती और उनकी 16,000 रानियों ने इस जोहर कुंड में जोहर कर लिया था यह उस वक्त के तस्वीर है जब उन्होंने जोहर किया था हाला कि आज इन गड़ों को पाट दे ग डाद ही? कि गायज मैं बताना चाहता हूं कि यहाँ पर इस किले में तीन बड़े जोहर हुए हैं एक जोहर के बारे में तो मैंने आपको बता दिया दो जोहर और हैbr legitimately और उन इस हल के बारे में कोई जानता नहीं है एक कुंभा माहल में सुरंग है और दूसरा जो है भिमलत के पास बट आम इंसान को किसी को जानकारी उसकी नहीं पता है तो गाइस लोकल लोगों ने बताया है कि जब यहां पर गड्डा हुआ करता था तो लोग काफी डरते थे चीख ने चिलाने के आवाज आती थी उसके वाद इस गड्डे को बंद कर दे गया तो गाइस यही था जोहर कॉंड जहार पर राणी पदमा बती ने सोला हजार आनियों के साथ अपने आपको जोहर कर लिए था अभी हम दिखाने वाले आपको अगला पोइट गईस सामने वाला गेट धेखर रहा हुआ यहीज से रानी पड़्ममानी आती थी यहाँ पर उतों जो यहाँ पेस जो चोहर को अधुsm Shouldn आδα सामने में दास योग का था यहां शेसरा यूवर दासियो का घेट था और इस सैड में रानी पड़्ममानी का था तो गाइस यह यहां का थार्ड पॉइंट है जिसे बोला जा था जलकुंड जो मैं अपने पहले ब्लोग में दिखा चुका हूँ तो गाइस अभी हम जा रहे हैं रानी पदमावत्य के महल और बहां मैं आपको वो पॉइंट दिखाने बाला हूँ जहां अलावदिन खिलजी आया था और उसने एक बार शीशे में दिखा था रानी पदमावत्य को और आपने मूबी देखी होगी पदमावत्य जो मूबी आया थी उसमें भी दिखाया गया था संजा लीला वंसाले की जो मूबी आया थी गाइस ये किला बहुत ही बड़ा है और ये एसिया का सबसे बड़ा किला बॉला जाता है तो गाइस अब मैं एक और पॉइंट पे लेकर आया हूँ वह है रानी पदमावत्य का महल जो ज़स्ट मेरे पीछे देख रहे हैं यह यहां तर शांदर पॉइंट है अभी हम इसमें अंदर चलेंगे और इस पॉइंट को हम खुमेंगे बैसे तो गाइस इसे पदमावत्य का महल बोला जाता है बट इग्जेक्टली वह यहां पर आती थी रहती नहीं थी रहने के लिए जो महल है वह पानी के बीच में है जो आपको दिखाऊंगा और यह पुरा गार्डन बोल सकते हो या उनके दासियों का महल बोल सकते हो सकते हो यह रास्ता जाता है पानी के अंदर जहां महल है बट यह रास्ता पूरी तरके से बंद है आप देख लीजे क्लोज है और जश्ट सामने महल है मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपने जब मूवी देखी वी पदमावत्य उसमें एक सीन दिखाया गया था जहां शी असली जो महल था ना वो पानी के अंदर था यह देख सकते हो यह उनका ओरिजनल महल है जहां पर रहती थी और यहां से वो जहां मैं खड़ाओं शीशे से देखती थी और यही पर अलावत भी खिल जी ने उनको रानी पत्मावत्य को देखा था अब यह शीशा जोड़ तो गाइस यह वाला पॉइंट आपको पसंद आया होगा जो मैंने आपको पत्मावत्य मोवी के दिखाया था तो गाइस अब मैं आपको एक लास्ट पॉइंट हो दिखाने वाला हूं जिसे बोले आता है सूरज पॉल गेट और उसी के जश्ट पीछे है वो मैदान जहां पर अलावदन खिल जी ने अपना डेरा डाला था च्छै महिने च्छै महिने तक उन्होंने इस किले को घेर का रखा था और वो मैदान आप देख सकते हैं और वो जो मूवी में दिखाया गया था वो सेम बही मैदान दिखाया गया था जो मैं आपको दिखाने वाला हूं गाइस एक और अच्छा पॉइंट दिखाता हूं यह जो पॉइंट देखने है ना इसे बलाया था सूरज पॉल गेट और यह वही गेट है और इसके सामने वही मैदान है जो कि एक बहुत बड़ा युद हुआ था यानि आलाव दिल खिल जी भाला मैं आपको दिखाता हू गाइस देख सकतों यह वही मैदान है जहाँ पर सबसे बड़ा युद हुआ था यानि अलाव दिल खिल जी की सैना थी और इसी मैदान में थी यह देख लिए तो गाइस मुवी में अभी इसी मैदान का यूज़ के गया था जस पीशाप देख रहे हैं वह पहाड मैं अभी आपको दिखा हूंगा जो मुवी में दिखाए गया था यानि सेम उसी फील्ड का यूज़ के गया था यानि रियल हुआ था यह तो आप बखाया गया है और यह जो है अलादुन खिलजी की सैना है जिन्हों छे मेने अपना तेम्बू जो है यहां पर गाड़ा था तो गाइस देख सकते हैं यह इसके बैक साइड है और यह है सूरजपोल गेट और गेट भी इतना मजबूत है और इसमें कील लिक हुई है और जश्ट पीछे वो मैदान है जहां पर बहुत बड़ा यूद हुआ था और सोच सकते हो आपने खुद मूवी में देखावा कितना बड़ा जूद हो था आप दोस्तों यह ब्लोग आपको पसंद आया होगा और बहुत ही बड़ा किला है एसिया का सबसे बड़ा किला है और काफी मेरा अच्छा एक्सपेरेंस रहा मैंने दो ब्लोग बनाए इसके और आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करें आप इस्टेग्राम पर मुझे फोल